Hello guys, welcome to my channel KathaKar. यहाँ मैं आपके लिए कुछ प्रसिद्ध लेखकों के उपन्यास प्रस्तुत करूँगी। फ़िलहाल हम सुन रहे हैं Surendra Mohan Pathak की उपन्यास One Way Street. अगर आपको मेरी प्रस्तुति पसंद आती है तो चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिए और लाइक और कमेंट ज़रूर करिए। आपके मनपसंद उपन्यास के नाम कमेंट्स में ज़रूर मेंशन कीजिए। धन्यवाद।
मैं करोल बाग पहुँचा। इस बार लेखूमल झामनानी से मेरी मुलाकात हो गई। बिना किसी अडंगे या आडंबर के उसके एक आदमी ने मुझे उसके निजी कक्ष में पहुँचा दिया।
क्या चाहता है साईं? झामनानी अनमने भाव से बोला। बड़ी क्यों कर पीछे से पड़ा है नी?
जनाब, मैं विनीत भाव से बोला, मैं जो चाहता हूँ वो बहुत मामूली है, लेकिन बात को ज़ुबान पर लाने का हौसला नहीं हो रहा।
वड़ी, जब यहाँ आने का हौसला कर लिया तो जो कहना चाहता है उसका भी हौसला कर ले।
करता हूँ, लेकिन सुनकर यही मेरी लाश गिराने की मर्ज़ी बन जाए तो मेरे क्रियाक्रम का कोई डिसेंट इंतज़ाम ज़रूर कर दीजिएगा। बहुत बोलता है, कहता कुछ नहीं, बस बोलता है। सॉरी, कहता हूँ। जनाब गुरबख्श लाल की ज़िंदगी में आप उसके बाद नंबर दो पोजीशन पर माने जाते थे। गुरबख्श लाल तो गया, अब आपकी क्या पोजीशन है? वड़ी, क्यों पूछता है नहीं? गुरबख्श लाल की नंबर वन पोजीशन के साथ लोकल नारकोटिक्स ट्रेड पर उसका एक छात्र कब्ज़ा भी जुड़ा हुआ था। वो कब्ज़ा भी तो अब आगे कहीं ट्रांसफ़र हुआ होगा। कहाँ? नंबर दो पोजीशन वाले के पास? हाँ, यानी कि मेरे पास। बहुत दर्शन में कह रहा हूँ, लेकिन हाँ। चढ़े हुए है वो धंधा अब कहाँ रखा है? वो धंधा तो कब का गारत हो चुका है। वो कर्मा मारा गुरबख्श लाल था तो धंधा भी था, वो गया तो धंधा भी गया। आपने जाने दिया। बड़ी कैसे पकड़ के रखता, कैसे करीब भी फटकता, कैसे ख्याल भी करता, मरना था मैंने। ऐसा क्या खतरा था? था क्या? अभी भी है, हमेशा रहेगा। क्यों? तू नहीं समझेगा। बस इतना समझ कि क्लास को काबू करने के लिए एक मॉनिटर होता है, मॉनिटर को का, काबू करने के लिए मास्टर होता है और मास्टर को काबू करने के लिए हेड मास्टर होता है। तू इतना समझ कि इधर उस धंधे पर एक कर्मा मारे हेड मास्टर का साया है, जिसकी हुक्म उदूली जो भी करेगा इस दुनिया की क्लास से बाहर होगा। ऐसा सख्त हेडमास्टर है वो। हाँ, तभी तो सबकी आंख में डंडा किए है।
यानी कि आपकी तरह किसी और बिरा, बिरादरी भाई की भी मजाल नहीं हो सकती गुरबख्श लाल के छोड़े धंधे पर काबिज होने की। बड़ी यही बोला मैं। कौन है वो हेड मास्टर? है कोई? कोई नाम तो लीजिए। क्या फ़ायदा? इतना ही बताइए कि वो पाया कहाँ जाता है। कहाँ जाता है कि मुंबई में पाया जाता है? कहा जाता है? मैं उधर जाके तो नहीं देखा उसे। इतनी दूर बैठे आदमी से आपको दहशत है? पीछे मॉनिटर छोड़ के गया है। क्लास के ऊपर। मॉनिटर? कुशवाहा, गुरबख्श लाल का लेफ्टिनेंट। वो हेडमास्टर का हम लोगों पर अपॉइंट किया मॉनिटर है। वो यहाँ की हर खबर उधर पहुँचाता होगा। कुशवाहा आपका बिरादरी भाई नहीं? नहीं। जबकि उसका बॉस गुरबख्श लाल था। हाँ। फिर भी कुशवाहा सलामत है दिल्ली शहर में, है ना कमाल? तो फिर हेडमास्टर बहुत ही ताकतवर हुआ। हाँ। कमाल है। वहीं साई सिंधी में कहते हैं, दरिया किनार वही वादुन वैर न रखजे। जी। जिस मोहल्ले कस्बे में आप रहते हो, वहीं के लीडर से वैर मोल न ले। ओह, दरिया में रहकर मगर से वैर वाली बात कह रहे हैं आप? हाँ। कुशवाहा लीडर है? वो कर्मा मारा किधर से लीडर होगा नहीं? वो तो मॉनिटर है। लीडर वो है जिसका चमचा बनना उसने अपनी मर्ज़ी से कबूल किया है। उसका हेडमास्टर लीडर है, जिसने कि गुरबख्श लाल का काम तमाम किया था। वो किस्सा छोड़ नसाई मेरे दिल को कुछ होता है। बहरहाल आप ड्रग ट्रेड में नहीं हैं। अब क्या लिख के दूँ? आगे का क्या इरादा है? तेरा आगे का क्या इरादा है? अब तक मीठा मीठा बोलते झामनानी ने का स्वर एकाएक हिंसक उठा। जी? मेरा आगे का इरादा अभी मुझे खुद मालूम नहीं, लेकिन जो अभी कुछ कहा सुना गया उसका तेरी तरफ़ से कोई बेजा इस्तेमाल हुआ तो समझ लेना कि झूलेलाल की मेहर की छतरी तेरे सिर से हट गई। मेरे शरीर ने ज़ोर से झुरझुरी ली। कोई बेजा इस्तेमाल नहीं होगा जनाब, मैं विनयपूर्ण स्वर में बोला। मेरे स, मेरे सवालात का ताल्लुक एक प्राइवेट केस से ही है, इसलिए हासिल जानकारी भी प्राइवेट ही रहेगी। फिर तो जीता रहे झूलेलाल की मेहर से।
मैं अपने ऑफ़िस पहुँचा। रजनी उस वक्त ऑफ़िस में नहीं थी, क्योंकि वो लंच में आसपास गई अपनी हम उम्र हम उम्र लड़कियों के साथ लंच पर गप्पे मारने जाती थी। मैं भीतर दाखिल हुआ तो मैंने फ़ोन की घंटी बजती पाई। मैं लपक कर अपनी टेबल पर पहुँचा और कुर्सी पर ढेर होते हुए फ़ोन उठाकर कान से लगाया। हेलो, मैं माउथपीस में बोला, सुधीर? एक स्त्री स्वर सुनाई दिया। हाँ, मैं सुजाता। सुजाता मोहरा से मेरी मुलाकात दिल्ली के दादा लेखराज मदान के शशिकांत नाम के उस भाई के कत्ल के सिलसिले में हुई थी, जिससे कि मेरी शक्ल हूबहू मिलती थी। सुजाता शशिकांत की राजेंद्र पैलेस में स्थित नाइट क्लब में चिट क्लर्क थी और शशिकांत से फिट थी। शशिकांत की मौत के साथ नाइट क्लब भी बंद हो गई थी, इसलिए वो बैठे बैठे बेरोज़गार हो गई थी। तब योर्स ट्रूली ने good deed of the day करने की, के अंदाज से उसकी नौकरी अपने जैसे ही एक प्राइवेट डिटेक्टिव एजेंसी ब्यूरो में लगवा दी थी, जो कि खोसला डिटेक्टिव ब्यूरो के नाम से जानी जाती थी। ब्यूरो का मालिक सुदीप खोसला मेरी हमपेशा होने की वजह से मेरा लिहाज करता था, इसलिए उसने मेरी दरख्वास्त कबूल कर ली थी। बजाते खुद सुजाता मेरे पास नौकरी करना चाहती थी, जो कि रजनी के होते संभव नहीं था। हेलो स्वीट हार्ट मैं बनावटी अंदाज से बोला, कैसी हो? मैं तो ठीक हूँ, तुम कैसे हो? मैं भी ठीक सा ही हूँ। ठीक से हो? ठीक नहीं हो? हाँ क्या हुआ? सीढ़ियों से फिसल गया, मुँह माथा फूट गया। ओह, वो एक क्षण ठिठकी और फिर बोली, सीढ़ियों से ही फिसले ना, किसी बिल्ली ने पंजा तो नहीं मार दिया? अभी इतने बुरे दिन नहीं आए, Sudhir Kohli the only one के। जानकर खुशी हुई, वैसे कहाँ रहते हो आजकल? यहीं, दिल्ली शहर में? क्यों? कभी मिले तो नहीं। मैं तो तीन चार बार मैं साफ़ झूठ बोलता हुआ बोला, मंदिर मार्ग तुम्हारे हॉस्टल के चक्कर लगा के आया हूँ। हमेशा तुम्हारे कमरे के दरवाजे पे ताल, ताला झूलता मिला। ओह, फ़ोन करके आना था। हाँ ये गलती हुई मेरे से। आइंदा ध्यान रखना। ज़रूर। फ़ोन कैसे किया? वो कुछ क्षण खामोश रही और फिर दबे स्वर में बोली, सुधीर, यहाँ एक ख़ास बात सामने आई है, जिसमें हो सकता है कि तुम्हारी दिलचस्पी हो। यहाँ मतलब खोसला ऑफ़िस में?
हाँ, ऐसी क्या बात है? तुम्हारे मेरे पर बहुत एहसान है, इसलिए सोचा कि उन एहसानों का कोई छोटा मोटा बदला चुका दूँ। क्या बात है? बात पता नहीं मुझे, बतानी चाहिए या नहीं, क्योंकि अब जब फ़ोन किया है तो ज़ाहिर है तुम पहले ही कर चुकी हो, क्योंकि तुम्हारे बता बताने की मंशा न होती तो तुम फ़ोन नहीं करती, इस बात का ज़िक्र ही नहीं चलाती। ये भी ठीक है। ठीक है तो बोलो क्या बात है? बात यह है कि आज जब मैं कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट टाइप कर रही थी तो उसमें एक जाना पहचाना नाम आया। किसका? सुनोगे तो हैरान हो जाओगे। नो प्रॉब्लम, हैरान हो जाने का मुझे काफ़ी तजुर्बा है। मैं कई रिपोर्ट टाइप करती हूँ। हर रिपोर्ट में कई नाम होते हैं जिन्हें कि मैं मशीनी अंदाज से टाइप करती हूँ। किसी की तरफ कोई ख़ास तवज्जो जाने की कोई वजह ही नहीं होती, क्योंकि सब नाम और नाम वाले मेरे लिए अजनबी होते हैं, इसलिए मैं उन्हें टाइप करते ही भूल जाती हूँ। लेकिन जब एक नाम सिर्फ अजनबी ना हो बल्कि खूब जाना पहचाना हो तो बात दूसरी है। I agree sweetheart, लेकिन अब आगे भी तो बढ़ो। किसका नाम था वो जाना पहचाना? कोई ऐसा शख्स जिसे कि मैं जानता हूँ? हाँ, तुमसे बेहतर और कौन जानता होगा। अब नाम क्योंकि जाना पहचाना था इसलिए मैंने रिपोर्ट की तरफ तवज्जो दी, जो कि मैं कभी नहीं देती। जब रिपोर्ट रिपोर्ट की तरफ तवज्जो दी तो हे भगवान, हे भगवान, खुदा ने जब औरत बनाई तो उसमें हर खूबी पैदा की। उसे तौबा शिकन जिस्म दिया, दिल फरेब मुस्कुराहट दी, खूबसूरत चेहरा दिया, रेशम जैसे बाल दिए, हिरनी सी आँखें दी, गुलाब की पंखुड़ियों जैसे होंठ दिए, लेकिन फिर उसे कैंची जैसी ज़ुबान दी और खुद ही अपने तमाम किए पर पानी फेरने दिया। वो बोल ही रही थी तब भी बोल रही थी, कह कुछ भी नहीं रही थी लेकिन बोल रही थी। अंगारों पर लोटता टेलीफोन के सामने की दीवार पर फेंक मारने की अपनी अभिलाषा का दमन करता मैं रिसीवर कान से लगाए रहा। तुम्हारा नाम था। क्या? मैं हक्का बक्का कर सीधा हुआ। क्या कहा? सुन नहीं रहे हो क्या? सुधीर, जो जाना पहचाना नाम मैंने उस रिपोर्ट में टाइप किया था वो तुम्हारा नाम था। मेरा? मेरा जिक्र था उस रिपोर्ट में? हाँ, तभी तो तुम्हें फ़ोन किया।
मैंने इस बाबत तुम्हें फ़ोन करके बहुत तगड़ा रिस्क लिया है। अब कसम है तुम्हें जो तुमने ये बात किसी आगे को बताई। उसका तो खैर सवाल ही पैदा नहीं होता। अब उस रिपोर्ट की बाबत तो कुछ बताओ। क्या बताओ? यही कि वो किसके लिए थी, किस बाबत थी और उसमें मेरे ज़िक्र, मेरा क्यों ज़िक्र किया गया था? वो कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट है। तो क्या हुआ? आपसदारी में कॉन्फिडेंशियल क्या होता है? लेकिन ओह कम ऑन लेकिन अब कह भी चुको, अगर मिस्टर खोसला को पता लग गया तो? कैसे पता लगेगा? मैं बताऊंगा? उम्मीद तो नहीं, तुम बताओगी, सवाल ही पैदा नहीं होता। तो फिर कैसे पता लगे, लगेगा? कह तो तुम ठीक रहे हो, और ये भी ना भूलो कि वो वहाँ तुम्हारी नौकरी मेरी वजह से है। नहीं भूली हूँ, तभी तो फ़ोन किया है। जो शख्स तुम्हें एक बार नौकरी दिला सकता है वो दोबारा नहीं दिला सकता? दिला सकता है। तो फिर? अव्वल तो खोसला को कुछ पता लगने नहीं वाला। लग भी जाएगा तो क्या वो तुम्हें गोली मार देगा? बड़ी हद नौकरी से ही डिसमिस कर देगा। ऐसी नौबत आई तो मैं तुम्हारे लिए इससे बढ़िया नौकरी ठीक कर दूंगा। वो एक क्षण खामोश रही और फिर बोली, ठीक है, सुनो, थैंक गॉड. वो रिपोर्ट हमारे ब्यूरो में जिस क्लाइंट के लिए है उसका नाम बादशाह अब्दुल रहीम अल रशीदी है, जो कि हाल में ही दुबई से यहाँ आया है और यहाँ hotel Holiday Inn Crowne Plaza में ठहरा हुआ है। उसी ने हमारे डिटेक्टिव ब्यूरो को तुम्हारी फुल पड़ताल करने के लिए रिटेन किया है। फुल पड़ताल? हाँ, जिसमें कि तुम्हारे व्यक्तिगत पसंद नापसंद और आदतें भी शामिल हो, जैसे कि विस्की कौन सी पीते हो, कितनी पीते हो, कहाँ पीना पसंद करते हो, सिगरेट कौन सा पीते हो, पसंदीदा होटल कौन सा है, रेस्टोरेंट कौन सा है, किन लोगों के साथ उठते बैठते हो, कोई स्टेडी गर्लफ्रेंड है या नहीं, माँ बाप भाई बहन है तो कहाँ रहते हैं, गाड़ी कौन सी है, उसका नंबर क्या है, कमाई कितनी करते हो, पल्ले चार पैसे है तो उन्हें कहाँ रखते हो वगैरह। हे भगवान, क्या वो मेरे से अपनी बेटी ब्याहना चाहता है? बेटी ब्याह? ऐसी पड़ताल तो कोई अपनी बेटी बेटी के होने वाले दामाद की बाबत ही करवा सकता है। तुम मजाक कर रहे हो। तो ये सब पड़ताल हो चुकी? हाँ, तभी तो मुझे फाइनल रिपोर्ट टाइप करने मिली थी।
वो रशीदी का बच्चा यूनिवर्सल इन्वेस्टिगेशन में ही आ गया होता, मैं उसका काम आधी फीस में पलक झपकते कर देता। मैं तो उसे ये भी बता देता कि मैं अंडरवियर किस साइज़ की पहनता था और कॉन्डम कौन से इस्तेमाल करता था। तुम फिर मजाक कर रहे हो?
कोई वजह बताई उसने इस पड़ताल की? मुझे नहीं मालूम। मिस्टर खोसला को बताई होगी? टाइप्ड रिपोर्ट में तो ऐसा कोई ज़िक्र नहीं था। आई सी। रिपोर्ट क्लाइंट को डिलीवर हो गई? हाँ। मेरे टाइप मुकम्मल करते ही उसे एक स्पेशल मैसेंजर के ज़रिए होटल हॉलिडे इन भिजवा दिया गया था। आई सी। अब बोलो, इस बाबत तुम्हें खबर करके मैंने अच्छा किया या बुरा? अच्छा किया, बहुत अच्छा किया। तो फिर शाम को मिलते हो? किस लिए? अरे मेरे अच्छे काम की मुझे शाबाशी देने के लिए और किस लिए? अच्छा वो, हाँ वो, मैं शाम को फ़ोन करूँगा। लेकिन और कोई प्रोग्राम पक्का करूँगा ताकि मुझे तुम्हारे हॉस्टल के कमरे पर फिर ताला ही लटकाना मिले। पक्की बात, एकदम पक्की बात। मैं तुम्हारे फ़ोन का इंतज़ार करूँगी, ज़रूर। तौबा करते हुए मैंने रिसीवर को क्रेडल पर पटका। मैंने जेब से डनहिल का पैकेट निकालकर उसमें से ताबूत की एक कील निकाली, फिर सुलगाया और सोचने लगा। कौन था ये बादशाह अब्दुल रहीम अल रशीदी जो आपके खादिम के बारे में इतना कुछ जानना चाहता था? खोसला के आदमियों ने अगर बढ़िया और मुस्तैद काम किया था तो ज़रूर रिपोर्ट में इस बात का भी ज़िक्र रहा होगा कि शाम को कोई काम न होने की सूरत में मैं कैनॉट प्लेस के स्थित कोज़ी कॉर्नर नाम के बार के किसी तन्हा कोने में बैठकर ड्रिंक लेना पसंद करता था। कोज़ी कॉर्नर जो कि हॉलिडे इन से मुश्किल एक किलोमीटर दूर था। उस शाम को वहाँ मौजूद रहकर मैं उस अल रशीदी के घोड़े का काम आसान कर सकता था। लेकिन कौन सा काम? देखेंगे, जो होगा सामने आ जाएगा। शाम को मैं कैनॉट प्लेस पहुँचा। कोज़ी कॉर्नर के करीब कहीं कार के लिए पार्किंग ढूँढने में मेरी ऐसी तैसी फिर हो गई, लेकिन किसी तरह वो काम हुआ। बड़े शहरों में पार्किंग की समस्या इतनी गंभीर हो गई है कि अब जो नो पार्किंग जहाँ लिखा होता है वहाँ पार्किंग नहीं मिलती। इस सिलसिले में दिल्ली शहर की हालत और भी बद होती जा रही थी, क्योंकि जितने कारें मुंबई, कलकत्ता, मद्रास और बैंगलोर में है, उससे कहीं ज़्यादा कारें अकेली दिल्ली में है। पार्किंग के करीब ही एक सरकारी बोर्ड लगा हुआ था, जिस पर लिखा हुआ था, दिल्ली को स्वच्छ रखिए। मेरा जी चाहा कि मैं उसके नीचे लिख दूँ, मेरठ जाके रहिए। मैं कोजी कॉर्नर में दाखिल हुआ और सीधा बार पर पहुँचा। बारमैन चुशी मेरा वाकिफ़ था। मैंने उससे एक ड्रिंक हासिल किया और पूछा कि क्या मेरी बाबत दरियाफ्त करता कोई वहाँ पहुँचा था। जवाब इनकार में मिला। मैं बार से हटा और अपना गिलास संभाले जाकर एक कोने की मेज़ पर बैठ गया। मैंने एक सिगरेट सुलगा लिया और आसपास निगाह दौड़ाई।
शाम की उस घड़ी बार अभी आधे से ज़्यादा खाली था। जो लोग वहाँ मौजूद थे, उनमें से मेरे जैसा अकेला बस मैं ही था। तकरीबन लोग जोड़ों में थे और एक हाथ टेबल पर तीन या चार लोग का ग्रुप मौजूद था। मौजूदा हाजिरी में एक शख्स ने मुझे ऐसे, ऐसा ना दिखा जिसे कि मैं बादशाह अब्दुल रहीम अल रशीदी जैसे फैंसी नाम से अलंकृत कर पाता, जो कि कोई बहुत बड़ी बात नहीं थी। मेरी फिराक में उस शख्स के वहाँ मौजूद होने की अपेक्षा करना बहुत दूर की कौड़ी थी। बहरहाल आधा पौना घंटा और वहाँ गुजारने का फ़ैसला मैंने किया। मैंने विस्की का एक घूंट पिया और हॉल में निगाह दौड़ाई। इस बार हर टेबल की हर सूरत का मैंने ठिठक ठिठक कर मुआयना किया। एकाएक एक सूरत पर मेरी निगाह बरबस अटक गई। वो सूरत क्या थी? चाँद का टुकड़ा था, जो कि एक काली पोशाक पहने थी। पोशाक में टखनों तक आने वाली स्कर्ट थी, लेकिन ब्लाउज़ ऐसा था कि बड़ी हद उसे कपड़े की एक धज्जी कहा जा सकता था, जिसमें ऊपर गर्दन के लिए, नीचे कमर के लिए, दाएँ बाएँ बाहों के लिए चार सुराख थे। उसमें से गर्दन के नीचे उसका पृष्ठ, दूधिया वक्ष और वक्ष के नीचे उसकी पतली कमर साफ नुमाया हो रही थी। उसने तनिक पहलू बदला तो मुझे एहसास हुआ कि उसकी स्कर्ट में भी लंबी स्लिट थी, जिसमें से एक सुडौल टांग जांघ तक दिख रही थी। लिहाजा नयन सुख अभिलाषी पुरुषों के लिए वो एकदम फिट पोशाक थी। उसके साथ जो पुरुष था वो एथलीटों जैसा हट्टा कट्टा था और शानदार नीला सूट पहने था। वो आगे झुककर युवती को कुछ कह रहा था, लेकिन मैंने नोट किया कि युवती को तवज्जो उसकी तरफ नहीं थी। वो तो अपनी नशीली सुरमई आँखों से अपलक मुझे देख रही थी। सुधीर कोहली, मैंने खुद अपनी पीठ थपथपाई। दी लकी बास्टर्ड। मैंने ज़बरन उसकी तरफ से निगाह हटाई, विस्की का एक घूंट पिया, सिगरेट का एक कश लगाया और जब वापस उसकी तरफ निगाह उठाई तो पाया कि उसकी निगाहों का निशाना तब भी योर्स ट्रूली ही था। वाह वाह। और ऐसा तब हो रहा था जबकि मैं अपनी आँखों में मिकनातीसी सुरमा लगाना भूल गया था। फिर उसके साथ ही नीले सूट वाले ने भी उसकी दृष्टि का अनुसरण किया। तत्काल उसकी पेशानी पर उभर आए बलों ने मुझे बताया कि जो कुछ उसने देखा वो उसे पसंद न आया। वो तीखे स्वर में कुछ बोला जिसके कि फासले से मुझे सुनाई देने का सवाल नहीं था। युवती ने मेरे तरफ से निगाहें हटाकर उसकी तरफ देखा।
उसे बड़े चित्ताकर्षक ढंग से मुस्कुराकर दिखाया और बड़े आश्वासनपूर्ण ढंग से उसका हाथ थपथपाया। पुरुष की परेशानी पर से बल गायब हो गए। वो भी मुस्कुराया और फिर बतियाने लगा। उसका बोलना शुरू होते ही युवती की निगाह फिर मेरी तरफ़ भटक गई। अगर सिर्फ़ निगाहों से ही कुछ हो पाना संभव होता तो हनीमून ही वहाँ वाक़ हो गया होता, लेकिन अफसोस कि ऐसा नहीं हो सकता था। फिर भी उसने मेरी रगों में दौड़ती नाइन्टी थ्री ऑक्टेन को ऐसा भड़काया कि मैंने अपने विस्की के गिलास में ही बना पाई। तभी एकाएक युवती के चेहरे पर तीव्र वेदना के भाव आए। मैंने तत्काल उसकी सूरत से निगाह हटाकर उसके साथी की तरफ़ देखा तो पाया कि उसने युवती की कलाई दबोच ली हुई है और तब वो उसे मरोड़ कर मेज मेज़ की ओट में ले जाने की कोशिश कर रहा था। वो ऐसा करने में कामयाब हो गया और युवती कराहते हुए मेज़ पर दोहरी हो गई। पुरुष दांत पीसता हुआ बड़े हिंसक भाव से उसके कान में कुछ बोला। युवती के चेहरे पर वेदना के भाव और गहन हो गए। आपका ये पंजाबी पुत्र अपनी आँखों के सामने किसी परी चेहरा हसीना पर ऐसा जुल्म होते न देख पाया। एक झटके से मैं अपने स्थान से उठा और लंबे डग भरता उनकी टेबल पर पहुँचा। मैं पुरुष के पीछे जा खड़ा हुआ और सख्ती से बोला, बाह छोड़ो। गो अवे, पुरुष गुस्से से बोला और उसने फिर युवती की बाह उमेठी। मैंने उसके कंधे पर यूँ हाथ रखा कि मेरा अंगूठा उसकी गर्दन की एक खास जगह पर एक खास रग पर जाकर टिका। कोई वो नज़ारा देखता तो यही समझता कि एक दोस्त दूसरे दोस्त का कंधा थपथपा रहा था, लेकिन असल में मैं उसकी खास रग में अंगूठा यूँ गड़ा रहा था कि वो वहीं हॉस्पिटल केस बन सकता था। बाँह छोड़ो, मैं फिर बोला, वरना पछताओगे। उसने तत्काल बाँह छोड़ दी। मैंने उसके कंधे पर से अपना हाथ हटाया। उठो, मैं बोला। उसने तत्काल आदेश का पालन किया। वो उठा तो मेरे हाथ अपने अपने आप ही उसकी गर्दन पर से हट गया। वहीं बाह में, मैंने उसकी बाँह में ये पिरो दी और बोला, हम सैर करने चलते हैं। मैंने एक कदम दरवाजे की तरफ़ बढ़ाया तो वो भी मेरे साथ खींचता चला गया। यूँ ही यूँ ही बाह में बाह डाले जैसे दो तफरी के बाद बाहर से विदा हो रहे हो। हम बाहर से बाहर पहुँचे। वहाँ मैंने बाह से बाह निकाली और चेतावनी भरे स्वर में बोला, A word to the wise, don't come back, okay?
उसने सहमति में सिर हिलाया और भारी कदमों से वहाँ से रुखसत हो गया। ये मेरे लिए हैरानी की बात थी कि उसने ये तक न पूछा कि मैं कौन था और वो क्यों हुक्म दंदना रहा था। कुछ क्षण मैं उसे जाता देखता रहा, फिर बाद में वापस दाखिल हुआ। अपनी टेबल पर लौटने की जगह मैं युवती के टेबल पर पहुँचा। वो मुस्कुराई। उसने नीले सूट वाले द्वारा खाली की गई कुर्सी की तरफ़ इशारा किया। थैंक यू. मैं उसके सामने कुर्सी पर ढेर होता हुआ बोला। वो फिर मुस्कुराई, एक चमचम स्पेशल मुस्कुराहट। मैंने करीब से उसके चौखटे का मुआयना किया तो पाया कि जैसी हसीन वो मुझे फासले से दिखाई दी थी, उससे वो कई ज़्यादा हसीन थी। उसके गालों पर सैटन जैसे फिनिश थी और सेब जैसी लाली थी। उसके होठ ऐसे सुर्ख लाल थे जैसे उनको दबाने से उनमें से खून निचुड़ सकता हो। उसके बाल सोने की महीन जैसे तारों तारों से थे। उसकी आँखों से मद टपक रहा था। वो लड़की ओरिजिनल हवा थी, जिसकी वजह से अदन के बाग में आदम के सेब खाया जाता था। क्या अख्तियार था किसी औरत को इतनी हसीन होने का, हसीन होने का और फिर इस पंजाबी पुत्र की पहुँच से पकड़ से दूर रहने का। थैंक यू, वो बोली तो जैसे बिलौरी गिलास से बर्फ़ टकराई। बाज़ लोग उंगली पकड़ने का मौका मिलते ही पहुँचा पकड़ने पर उतर आते हैं। जैसे कि वो साहब, मैं बोला, जो अभी यहाँ से रुखसत हुए। हाँ। वैसे तो जितनी की जाए कम होगी, लेकिन फिर भी आपकी तारीफ़। मुझे लैला कहते हैं। लैला? अल रशीदी। मेरे कान खड़े हो गए। लैला अल रशीदी, मैं बोला। द सेम. वो सिर को नतिक नवा कर बड़ी अदा से बोली। तो ये माजरा था। एक मामूली प्राइवेट डिटेक्टिव से कांटेक्ट बनाने के लिए ये रास्ता अख्तियार किया गया था। जीती रह पट्टी, मैं मन ही मन सुजाता मेहरा को याद करता हुआ बोला, तेरी स्पेशल ट्रीट पक्की। बहुत मौके पर उसने मुझे फ़ोन किया था। नतीजतन अब मैं अपने से पार के पाले वाले लोगों से एक कदम आगे था। मैं सुधीर कोहली, मैं बोला, कहीं बाहर से आना हुआ होगा? हाँ, दुबई से। अकेले? नहीं, अपने अब्बा के साथ। आपके अब्बा? बादशाह अब्दुल रहीम अल रशीदी। बादशाह? बादशाह का संक्षिप्त संस्करण है।
गोया आपके अब्बा हुजूर बादशाह है। मिजाज से, सच में होते तो बादशाह ना कहते अपने आप को, बादशाह ही कहते। और आप अपने आप को शहज़ादी लैला कहती? वो हँसी, चूड़ियाँ खनकने जैसी दिलकश हँसी। ज़िंदगी में दो ही ख्वाहिशें थी, एक ताजमहल देखने की और एक किसी शहज़ादी से मिलने की। आगरे अभी मैं पिछले हफ़्ते होकर आया हूँ और अब देखिए दूसरी ख्वाहिश भी पूरी हो गई, आपसे मुलाकात हो गई। अरे मैं कोई शहज़ादी वहज़ादी नहीं हूँ। नहीं है तो भी हम आपको शहज़ादी ही कहेंगे, प्रिंसेस लैला। असली शहज़ादी आप जिसके पाँव के धोवन भी नहीं होगी। क्या करते हैं आप? ऐश करते हैं साहब। I mean what is your line of business? Main business तो लाइन मारना ही है, जो कि मैं इस घड़ी मार भी रहा हूँ। वैसे कुछ आजू बाजू के बिज़नेस भी है। काफ़ी दिलचस्प आदमी है आप। तारीफ़ का शुक्रिया। मुझे दिलचस्प आदमी पसंद है, जिसके साथ अभी भी वो कैसा आदमी था, दिलचस्प नहीं था, इसलिए अच्छा हुआ पीछा छूटा। कौन था? अब्बा का कोई वाकिफ़कार था। मुझे ड्रिंक के लिए इनवाइट करने लगा तो मैंने भी सोचा कि शाम बढ़िया गुजरेगी, लेकिन वो तो कमबख्त बदतमीज़ी पर उतर आया। आप न आते तो ज़रूर मेरी बात तोड़ ही मानता। फूलों की टहनी को थामता हर किसी को नहीं आता। आपको आता है मिस्टर कोहली? आता तो है। ज़रा उसने अपनी गोरी मरमरी कलाई मेरे तरफ़ बढ़ाई। थाम के दिखाइए। मैंने वे, वैसी कोई कोशिश न की। मैं क्या पागल था जो थामने के लिए सामने से खूबसूरत पैर मौजूद पाकर भी कलाई थामता? मैं केवल हंसा। वो भी हँसी। उसने बड़ी नज़ाकत से अपनी कलाई वापस खींच ली। कब से हैं आप दिल्ली में? मैं बोला। यहीं कोई दो हफ्तों से? वो एक क्षण ठिठकी और फिर बोली, वैसे दुबई से आए हमें डेढ़ महीना हो गया है। वहाँ आने से पहले एक महीना हम मुंबई में ठहरे थे। आई सी। आपकी लाइन ऑफ बिजनेस के बारे में आपने अभी भी नहीं बताया मिस्टर कोहली। बंदा प्राइवेट डिटेक्टिव है। Private detective?